नमस्कार, ZeeRajasthan देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं आशीष चौबे। कब तक थमेगा ये बवाल, एक अपने आप में बड़ा प्रश्न, गंभीर प्रश्न, क्योंकि लगातार चर्चाओं की कोशिश तो की गई, वार्ता के लिए एक मार्ग बनाने की कोशिश की गई, लेकिन अभी तक स्थितियां सामान्य होती नजर नहीं आई हैं। शिक्षक भर्ती 2018 से जुड़ा हुआ यह मामला, जिसमें सामान्य वर्ग के खाली पड़े ग्यारह पदों पर एसटी के अभ्यर्थियों की नियुक्ति की मांग को लेकर डूंगरपुर में आज भी बवाल दिखाई पड़ रहा है। बयालीस घंटे के बाद भी पुलिस उपद्रवियों से हाईवे को मुक्त नहीं करा सकी है। तो सरकार और पुलिस ये कोशिश कर रही है कि नियंत्रण को, जो ये ये स्थितियां हैं उसको नियंत्रण में लाया जाए, लेकिन नियंत्रण से बाहर होती हुई जब नजर आती हैं स्थितियां तो सवाल गंभीर खड़े हो जाते हैं कि वो लोग यहां पर मौजूद हैं, ये वो लोग हैं जिनको शिक्षक बनकर देश सेवा करनी है, अपने जैसे तमाम शिक्षकों का निर्माण करना है, विद्यार्थियों को पढ़ाना है, लेकिन ये क्या संदेश देगा ये नजारा, सवाल इसलिए खड़े हो रहे हैं।
रखने का अधिकार सबको है, प्रदर्शन करने का अधिकार सबको है, लेकिन उपद्रव और वो भी इस हद तक, उसकी तस्वीरें हैं ये जो खुद बोलती हुई है किस तरह से अराजकता का नंगा नाच है जो फिलहाल इस वक्त इस इलाके में चल रहा है, वो अपने आप में ये तस्वीरें बोलती हुई है। फिलहाल ये हाईवे नंबर आठ और हाईवे नंबर आठ का ये होटल किस तरह से उपद्रव का शिकार इन उपद्रवियों के हुआ है, उससे बड़ी बात आप देखिए कि ये दो गाड़ियां यहां पर खड़ी है, जिनमें एक खुद एसपी की गाड़ी है, एक डीएसपी की गाड़ी है। इनको भी निशाना बनाया, इनको आग के हवाले कर दिया गया और अब ये सिर्फ और सिर्फ लोहे का ढांचा यहां पर बचा है। पूरी तरह से सब कुछ यहां पर तबाह हो गया। आ, ये होटल जिसमें जिसको जिस पर तीन बार अटैक हुआ, जिस पर तीन बार अटैम्प्ट हुआ और पूरी तरह से कह सकते हैं कि होटल को तहस नहस कर दिया। उसके ऑनर हमारे साथ में है। भाई साहब, क्या कहेंगे किस तरह से ये पूरा की पूरा घटनाक्रम रहा? एक बार अटैक हुआ, दो बार, तीन बार, और आप कह सकते हैं कि पूरा होटल खत्म कर दिया है।
प्रशासन की लापरवाही है। एसपी और कलेक्टर यहीं बैठे हुए थे, तो उनके झगड़े में हमारी होटल जला दी फर्स्ट में इन्होंने। उनका आपसी, यहाँ तुम पानी क्यों पिलाते हो इनको, क्यों बिठा के रखते हो, इस चक्कर में पूरी की पूरी होटल को इन्होंने नुकसान पहुंचाया है। यहाँ पे पीछे आगे की उधर एक कॉलोनी है, उसके अंदर भी पानी मांगा तो उनको भी बोल के गए कि अगर एक गिलास भी पुलिस को पानी दिया तो तुम्हारी कॉलोनी में भी आग लगा देंगे।
बिल्कुल, तो जो रोड पर जा रहा था उसके साथ मारपीट हो रही थी, जो सामने आ रहा था उसके उसे तोड़ दिया जा रहा था और उसकी ये तस्वीरें हैं जो फिलहाल बहुत हद तक यहाँ पर बरपे कहर, यहाँ पर जो बने हालात उनको बयां करती हुई। निश्चित तौर पर ये हालात चिंताजनक है और निश्चित तौर पर ये तस्वीरें बहुत सारे सवाल खड़े करती हुई कि ऐसे शख्स जो अपनी बात को रख रहे हैं, अपनी बात को लेकर के प्रदर्शन कर रहे हैं, शिक्षक बनना चाहते हैं, वो निश्चित तौर पर शिक्षक बनने लायक नहीं, उन्हें उपद्रवी कहना ठीक होगा। कैमरामैन शक्ति सिंह के साथ Himanshu Mittal, Zee Media, ground zero से।
और हमारे साथ हिमांशु मित्तल इस वक्त लाइव जुड़ चुके हैं, बातचीत करते हैं। हिमांशु, आपने होटल संचालक से बात की है, उन्होंने बताया कि जब उन्होंने पुलिस वालों को या उनके स्टाफ ने पुलिस वालों को पानी के लिए इनिशिएट किया, आगे दिया, तो इन उपद्रवियों ने यह कहा कि अगर आप पानी किसी को पिलाएंगे तो होटल के हम कॉलोनी भी फूंक देंगे। बयानों को वेरीफाई भी पुलिस करेगी कि जो बात कही जा रही है उसमें कितनी सच्चाई है, लेकिन अभी स्थितियों की अपडेट क्या कुछ आपके पास है और लगातार पुलिस का मूवमेंट है, अधिकारी जा रहे हैं आ रहे हैं, बातचीत का कोई जरिया ऐसा हो जिसमें सब कुछ शांत कर लिया जाए, क्या नजर आता है?
आशीष, देखिए, बातचीत की लगातार कोशिश जारी है, समझाइश की लगातार कोशिश जारी है, लेकिन ये उपद्रवी हैं वो मानने को तैयार नहीं है। हाईवे को जाम किए हुए और लगातार जो उपद्रव का जो आलम है, जिस तरह से यहाँ पर बनाया हुआ है हालात, उसमें फिलहाल किसी तरह से कह सकते हैं कि कुछ शांति नहीं है, पूरी तरह से हालात तनावपूर्ण है। लगातार आसपास के इलाकों से कह सकते हैं कि कई खबरें मिल रही हैं जो तनाव को बयां करती हुई हैं। अखिलेश, फिलहाल कोई अपडेट आ रहा है, कोई किसी परिवार के साथ में लूट की खबर मिल रही है?
बताना चाहूँगा जो बीती रात है यहाँ पर कुछ ही दूरी पर एक अपोलो स्कूल के सामने जो परिवार था वो गुजर रहा था और उससे करीब चार लाख की जो है लूट इन उपद्रवों के द्वारा की गई है। इसके अलावा जिस होटल में अपन खड़े हैं वहाँ पे तोड़फोड़ की गई, करीब आठ लाख का कैश उस होटल के अंदर भी था, कोई काम रेनोवेशन का चल रहा
एक पेट्रोल पंप से भी जानकारी मिली आशीष, जहां पर पंद्रह लाख रुपए की लूट की है।
नहीं, करीब सोलह लाख रुपए की जो लूट है वो उस पेट्रोल पंप के अंदर की, की गई है। इसके अलावा तोड़फोड़ की गई है और वहाँ पर जो टैंकर था एक, उसको भी आग के हवाले किया गया। इसके अलावा जो चार पांच बाइक जो कर्मचारियों की थी उनको भी आग के हवाले किया गया था।
यानी कि एक परिवार जा रहा था, उसके पास में चार लाख कैश था, उसको लूट लिया। पेट्रोल पंप पर करीब सोलह लाख का कैश था, उसको लूट लिया। ये होटल जो कि फिलहाल तबाही की जो अपनी कहानी है वो इन तस्वीरों के जरिए खुद कहती है। यहाँ से जो पूरा सामान है, चाहे वो एसी या फर्नीचर या कुर्सियाँ, यहाँ पर जो भी चीज़ें थी उन सबको कंटेनर में भर करके ले गए। यहाँ पर आठ लाख के करीब कैश बताया जा रहा है, उसको यहाँ पर लूट करके ले गए। एसपी की गाड़ी है ये, जो सिर्फ कह सकते हैं कि एक ढांचे में अब तब्दील हो गई है, आग के हवाले इसको कर दिया। यहाँ जितनी भी और ये एडिशनल एसपी की गाड़ी है, जो यहाँ पर आप देखेंगे कि अपने आप में अपनी कहानी को खुद ब खुद बयां कर रही है कि ये शिक्षक बनने के लिए निकले हैं और किस तरह की शिक्षा फिलहाल यहाँ पर दे रहे हैं, किस तरह के उपद्रव का जो आलम है वो यहाँ पर ये तस्वीरें हैं वो खुद बयां कर रही हैं। धीरज और अखिलेश ये दोनों सहयोगी लगातार इस पूरे घटनाक्रम को लेकर के यहाँ पर बने हुए हैं।
ये ये जो कुछ लोग खड़े दिखाई पड़ते हैं हिमांशु, कुछ लोग यहां पर
धीरज, बातचीत चल रही है, लेकिन क्या लगता है इनसे बातचीत को लेकर के जो हालात हैं?
चलिए बात कर लीजिए, पहले आप बात कर लीजिए, फिर मैं सवाल करता हूं आपसे।
चल रही है लेकिन किसी प्रकार से इसका कोई सोल्यूशन नहीं निकलता हुआ आ रहा है। लगातार उपद्रवी जो अपनी अपनी जो वारदातें वो करते हुए नजर आ रहे हैं। इस होटल को भी शिकंजा, इस होटल को जो है रात को निशाना बनाते हुए इसके ऊपर भी जो लूट की वारदात और पूरी होटल को जला दिया गया। वहीं कुछ थोड़े से आगे पेट्रोल पंप है और होटल है, उस पर भी इन्होंने निशाना बनाते हुए वहीं यहाँ पर एक।
लेकिन लेकिन कुल मिलाकर के जो अब सरकार के स्तर पर कोशिशें हो रही हैं, उदयपुर में भी आज जो बैठक होने वाली है, क्या लगता है कि इन बातचीत, यहाँ पर इन बातचीत के बाद में कोई हल निकल पाएगा?
देखिए, बताना चाहूँगा कि बातचीत उदयपुर में भी एक सरकार की ओर से जो होनी है, टीएडी मंत्री उसकी अध्यक्षता करेंगे। इसके अलावा जो डूंगरपुर जिले के जो आदिवासी संगठन है उसमें जनप्रतिनिधि भी शामिल है और जो बीटीपी जिसको माना जा रहा है कि जो पूरा जो आंदोलन हाईजैक उन्होंने किया था, तो बीटीपी के भी कई प्रतिनिधि उस प्रतिनिधिमंडल में शामिल होने जा रहे हैं और वो वार्ता आज उनके साथ कर, करने, करने के लिए मौके पर पहुंचेंगे। तो उम्मीद है कि कुछ ना कुछ सकारात्मक जो है वो वार्ता में निकल के आ सकता है।
नहीं, लेकिन कुल मिलाकर के ये जो तस्वीरें हैं, ये उपद्रव का आलम है, ये अपने आप में बताने के लिए काफी है क्यों।
चलिए बहुत बहुत शुक्रिया हिमांशु आपका, धीरज भी जुड़े आपके साथ, अखिलेश भी जुड़े हैं, लगातार आप लोग चर्चा कर रहे हैं, जानकारी पहुंचा रहे हैं, अपडेट पर नजर बनाए रखिए। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का इस जानकारी के लिए, और निश्चित रूप से जो तस्वीरें उभर रही हैं वो अपने दर्शकों तक जानकारी के तौर पर हम सबसे पहले पहुंचाएंगे। बढ़ते हैं आगे, बात।